हम माता ब्रमचारणी की तुमको कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं नवदुरगा के दूजे रूप का ध्यान लगाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम माता ब्रमचारणी की तुमको कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं नवदुरगा के दूजे रूप का ध्यान लगाते हैं, हम कथा सुनाते हैं है ब्रमचारणी माता, भगतों की भाग विधाता है ब्रमचारणी माता, भगतों की भाग विधाता प्रियभक्त जनों, आज हम आपको माता ब्रमचारणी की कथा सुनाएंगे प्रियभक्तों, माता ब्रमचारणी नवदुरगा का दूजा रूप हैं यहां ब्रम्म का अर्थ तप है, अर्थात माता को तप का आच्रण करने वाली माना जाता है भगतों, क्योंकि माता ने भगवान भोलेनात को पाने के लिए बड़ा ही घोर तप किया था अता इनका नाम प्रमचारणी एवं तपसचारणी हुआ तो आईए भगतों, जानते हैं इनकी महिमा और कथा जो तिर में और भविरूप है मा का बड़ा निराला बाए हाथ मिलिया कमंडल दाहिने में जप माला जिन पर माता ब्रमचारणी किरपा करती हैं त्याग तपस्या सैयम की उन्हें शक्ती मिलती हैं दूजे नवरात्रे में करते इसी रूप का ध्यान अपने सभी भगतों का माता करती हैं कल्यान माता के इस रूप का जो भी सच्चा ध्यान लगाए विचलत नहीं मन होता चाहे परिस्तिती जो आए विपदाओं से पारभक्त वो पाही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं नवदुरगा के दूजे रूप का ध्यान लगाते हैं हम कथा सुनाते हैं है ब्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता है ब्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता प्रिय भगत जनों कहते हैं जब माता सती का अगला जन्म राज हिमाले और मैना के यहां हुआ तो इनके पिता हिमाले ने मुनी नारज जी के कहने पर विष्णु जी से इनका विवाह करना चाहा किन्तो माता तो सदैव भोले नात की अरधांगिनी है अता जब इनको पता चला तो इन्होंने अपनी सक्षियों से कहा कि मैं भोले नात के सिवा किसी के बारे में सोच भी नहीं सकती तब इनकी सक्षियां गुप्त रूप से इन्हें एक वन में लेकर आई जा ब्रह्मचारिनी रूप में माता ने हजारों वर्ष कठिन तपस्या करके भोले नात को मनाया था तब इनकी पूजा से ऐसे ही कठिन तपस्या करने की शक्ती मिलती है आईए भक्तों जानते हैं माता ब्रह्मचारिनी की पूजा विधी गंदा जल से पहले करेशुथ पूजा वाला साथ श्री गनेश का सबसे पहले करना चाहिए ध्यान माता ब्रह्मचारिनी की फिर तुम मोडते वहां सजाना उसके बाद तो भक्तों आवश ही कलश का पूजन करना पंचा मृत से बाता को फिर तो स्नान कराई रोली चंदन अक्षत से फिर टीका इने लगाई लोंग का जोड़ा और पुश्प भी अर्पत करना है धूप दीप ने वैदि सहित फिर नावस मरना है मिश्विखीर या मरफी का इने बोग लगाते है पावन कथा सुनाते है नबदुरगा के दूझे रूप का घ्यान लगाते है हम कथा सुनाते है है ब्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता है ब्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता प्रियंभत्त जनों माता को श्वेत रंग बड़ा ही भाता है अता शोड़ा शोपचार से पूजन करने के पस्चात इन्हें मिश्री, खीर, अध्वा खोय की बरफी का भोग लगाया जाता है और कम से कम 108 बार माता किस मंत्र का जाब किया जाता है यह मंत्र है या देवी सर्वभूतेशू ब्रमचारणी रूपेन संस्थिता नमस्तस्ये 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 नमो नम्हा अथ्वा ओम देवी ब्रमचार ने नम्हा इसका जाब भी किया जा सकता है शाम को फिर यही क्रम दोराएं पूजा पाट के पश्चात कथा का श्रवन या पठा नवश्य ही करना चाहिए माता की कथा सुनने से व्रत का फूर्ण फल प्राप्त होता है प्रिये भक्तों आज हम आपको माता ब्रह्म चारिनी की पूराणिक एवं दंत कथा दोनों ही सुनाएंगे ज्यान पूर्वक्ष्रवन करें आईए पहले सुनते हैं ये पूराणिक कथा पूर्वजन्म मेल के पितो थे राजा दक्ष प्रजापती उनकी ही तो ये पुत्री थी और था नाम सती दक्ष प्रजापती की थी भक्तों चोरासी कन्याएं होने लगी सयानी तो सबका ही विवाहर चाएं माता सती को किन्तु भोले नात ही भाते हैं लेकिन दक्ष प्रजापती को ये पसंद नाते हैं बोले नात सही वो ताने फिर है विवार चाया चाहे निरने इनके पिता को पसंद नहीं आया करके विवा भोले उनको कैलाश ले जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं नवदुरगा के दूझे रूप का ध्यान लगाते हैं हम कथा सुनाते हैं है ब्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता प्रियभत्त जनों अपने पिता दक्ष प्रजापती के ना चाहते हुए भी माता सती ने महादेश से विवार चाया और कैलाश परवत पर आ गई एक दिन राजा दक्ष प्रजापती ने एक महायग्य का आयोजन किया जिसमें सभी देवताओं को आमंत्रित किया गया किन्तु भोले नाथ और माता सती को निमंत्रन नहीं भी जा गया राजा दक्ष प्रजापती के महायग्य में सभी देवताओं को आकाश मार्थ से जाते हुए देखकर माता सती ने जिग्या सवर्ष भोले रात से पूछा हे नाथ आज सभी देवता कहां जा रहे है तब भोले नाथ ने कहा है देवी आपके पिता के यहां महायग्य का आयोजन है सभी देवता वहीं जा रहे है इतना सुनकर माता सती भोले नाथ से कहने लगी यदि कोई महायग नाथ है मेरे पिता के यहाँ उस आयोजन में हमको भी जाना चाहिए वहाँ भोले नाथ ने पर बूता को ये समझाया है कोई निमंत्र आपके पिता का हमें नाया है कहने लगी माह में निमंत्रन की आवश्यकता क्या कोई पराया घर नहीं है वो है मेरे ही पिता का महायग में जाने की सिद माता करने लगी बात नहीं मानी है उन्होंने भोले शंकर की परनन्दी को वो माता के साथ पठाते हैं पावन कथा सुनाते हैं नवदुरगा के दूझे रूप का ध्यान लगाते हैं हम कथा सुनाते हैं है ब्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता है प्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता प्रिय भगत जनों बहुत जुद करने पर मोले नात ने अकेले ही माता सती को यग्य में जाने की आज्या दे दी और उनके साथ नंदिश्वर को भी पीच दिया जब माता सती अपने पिता के घर में आई तो सिर्फ उनकी माता ने ही उन्हें गलों लगाया सभी बहनों और स्वयम उनके पिता ने इन्हें अनादर से देखा इस पर भी माता सती चुप रही किन्तु जब यग्यशाला में आकर देखा कि सभी देवताओं के लिए उचित स्थान यग्यशाला में बनाए गए थे किन्तु भोले नाथ और माता सती के लिए कोई स्थान नहीं था अपने पिता से जब माता सती ने पूछा तो भोले नात के लिए इनके पिता ने भी अपमान जनक लाक्यों का प्रयोग किया इतना सुनकर माता सती का क्रोज सात्वे आस्मान पर पहुँच गया और उन्होंने अपने पिता से कहा आपने स्वयम यग्यों के स्वामी भोले नात का अपमान किया है आपका ये यग्य कदापी सम्पून नहीं होगा इतना कहकर माता ने स्वयम को योगागनी में भस्म कर लिया भोले नाथ के क्रोध के फिर तो भड़क गई जौला क्रोधित होकर पहुच गए है भोले यग्य शाला अपने एक जटा से उन्होंने वीर भत्र को बनाया राजा दक्ष की शीश को ही जिसने है काट गिराया और यग्य शाला का भी उन्होंने वित्वन्स कर दिया क्रोध शान्त पर भोले नाथ का अब तक नहीं हुआ जलती हुई सते कोले कर लगे है तांडव करने तीन लोक में मच गई त्राही देवी देव लगे डरने विष्णुजी फिर इन का प्रोध शान्त करवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं नवदुरगा के दूझे रूप का घ्यान लगाते हैं हम कथा सुनाते हैं है ब्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता है ब्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता प्रिये भगत जनों माता सती की जलती हुई काया को लेकर जब भोलेनात कांडव करने लगे तो तीनों ही लोकों में त्राही त्राही मच गई इतना देखकर ब्रमचारणी ने विष्णुजी से विंती की कि भोलेनात के क्रोध को शांत करने का कोई उपाय कीजिए विष्णुजी ने अपने सुदर्शन से माता सती के अंगों को उधर उधर विखरा दिया और कहने लगे ये भोलेनात दक्ष प्रजापती को अपनी भूल पर बड़ा ही पश्चा ताप है अता इने क्षमा करे विष्णुजी के कहने पर ही उन्होंने दक्ष प्रजापती को जीवन दान देते हुए उन्हें यग्य पशु बक्रे का शीश लगा दिया और स्वयम वेरागी होकर कैलाश परवत पर आ गए प्रिय भत्तों जैसा कि हम पहले ही वर्णन कर चुके है माता सती का अगला जन्म राजा हिमाले और मैना के घर हुआ जब इनके पिता ने इन्हें विवहा के लिए मुनी नारत के सुझाओ पर विष्णुजी को चुना तो ये अपनी सक्षियों की सहायता से गुप्त रूप से एक बन में आ गई और भोले नात की तपस्या में लीन हो गई क्योंकि माता ने तो भोले नात को ही पती के रूप में स्विकार कर लिया था विष्णुजी से विवहा का प्रश्ण नहीं नहीं उठता अधा माता अपने पिता को बिना बताए ही वन में आकर घोर तपस्या में लीन हो गई तब में लीन हुई है माता पिता को भिना बताए अनेको वर्षों तक माता ने बेल और पत्र है खाए और फिर व्रिक्ष के सूखे पत्ते माता लगी खाने कितनी कठिन तपस्या पर भी भोल नहीं माने फिर सूखे पत्तों का भी सेवन है छोड़ दिया सिर्फ वायू को पी कर ही मा करने लगी तपस्या कठिन तपस्या इनके देख भोले का हिला सिंहासन साक्षत आ करके दिये है फिर माता को दर्शन और विवा करने के लिए भेमान ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं नवदुरगा के दूझे रूप का ध्यान लगाते हैं हम कथा सुनाते हैं प्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता है प्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता प्रिये भगतों माता पार्वती की कठिन तपस्या देखकर अंत में भोले नात को मानना ही पड़ा इधर मुने नारत ने भी इनके पिता को बताया कि माता पार्वती भोले नात के सिवा किसी और को अपना वर नहीं चुनेंगी और इसके लिए वो वन में जाकर कठिन तपस्या करने लगी और उन्होंने अपनी तप साधना से भोले नात को प्रसंद कर लिया इनके पिता भी मान गए और आदर सहित अपने पुत्री को घर ले आए ततपस्चात भगवान भोले नात से इनका विवा भी रचाया प्रियभक्तों भोले नात को मनाने के लिए माता ने जो घोर तपस्या की थी किसी कारण इनका नाम तपस्चारिनी अथवा ब्रह्मचारिनी हुआ और माता पार्वती के इसी रूप की पूजा दूसरे नवरात्रे में करते हैं जिस प्रकार माता ने अपने तप और त्याग से भोले नात को प्रसंद कर लिया माता के इस रूप की पूजा करने वाले भक्तों को तप और त्याग करने की शक्ती प्राप्त होती है प्रियभक्तों ये थी माता ब्रह्मचारिनी की पौराने कथा आईए सुनते है माता की एक और दंत कथा बड़े प्रचिन समय की है बद तो ये भी कथा देवदत नामक एक ब्रामभर किसे नगर में था पूजा पाठ करने वाला और बड़ा ही धर्म परायन शिवूर शक्ती दोनों के ही नामक करता सिमरन कलवति नामक पतनी उसकी पती व्रता नारी सेवा में तत पर रहती थी सदा ही आज्याकारी सुमन नामका एक पुत्र है उनको प्राप्त हुआ वंश बढ़ा तो ब्रामभर के घर चागई है कुशिया पती पतनी भती पर ही चलते फिर जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं नवदुरगा के दूझे रूप का ध्यान लगाते हैं हम कथा सुनाते हैं है ब्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता है ब्रमचारणी माता भगतों की भाग विधाता प्रिय भगत जनों समय के साथ ही सुवन्ड बढ़ा हुआ तो देवदत ने उसे एक गुरुकुल में चिक्षा प्राप्त करने के लिए भीज दिया कुछ वर्षों पश्चात सुवन्ड ने अपने शिक्षा भी पून कर ली और वो वापस आकर माता पिता के पास नगर में लोटाया अब अपने माता पिता के समान उसने भी पूजा पाठ में रुची लेना शुरू कर दिया था कुछ दिनों के पश्चात एक योग्य ब्राम्हण कन्या देखकर देवदत ने सुवन्ड का विवाभी कर दिया सुशिला नामक ब्राम्हण कन्या पतनी बन कर आई सुन्दर पतनी को पाकर वो हुआ प्रसन बढ़ाही प्रेम बढ़ाही अपनी पतनी से वो करता है सुभा शाम पर माता का वो नाम सिमरता है क्योंकि बचपन से ही मन में थे भक्ती की भावना किंदू पतनी सुशिला की थी और ही मनो का मना सोजते थी की मेरा पती हर समय रहे मेरे पास पूजा और पाठ में उसका कम ही था विश्वा सुमन के माता पिता बात को जान न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं नवदुरगा के दूजे रूप का ध्यान लगाते हैं हम कथा सुनाते हैं है ब्रमचारणी माता भगतों के भाग विधाता है ब्रमचारणी माता भगतों के भाग विधाता प्रिये भगत जनों सुवन की पत्नी सुशीला बड़ी ही सुन्दर थी किन्तु सुवन और उसके माता पिता के जैसे वो पूजा पाठ करने में कम ही विश्वास रखती थी सुवन ने अपनी पत्नी से कहा कि देखो मेरा जन्म व्रामभण कुल में हुआ है अता पूजा पाठ यग्यहवन आदी हमारा नित्यप्रती का करन है तो वो अपने पत्नी को अपनी मीठी मीठी बातों में फसा कर कहती ठीक है स्वामी किन्तु हमें अपने ग्रस्त जीवन को भी तो चलाना है क्योंकि सुवन अपनी पत्नी से अत्याधिक प्रेम करता था पत्नी की बाते उसे उचित ही लगती धीरे धीरे पती पत्नी का प्रेम बढ़ता गया और कुछ दिनों में वो अपने पत्नी प्रेम में इतना मगन हुआ कि पूजा पाट से उसका ध्यान भंग होने लगा पत्नी प्रेम में सुवन का जब ध्यान भटकने लगा तो उसके पिता देवदत को ग्याध हो गया कि सुवर्ण पत्नी प्रेम में मोहित होकर अपने पत्स से भटक रहा है तो देवदत अपने पुत्र को समझाने का कोई उपाय सोचने लगा उसने सोचा क्यों ना पुत्र से इस बारे में पूछा जाए एक दिन देवधत ने इस बारे में अपने पुत्र को पूछी लिया हे पुत्र क्या तुम अपने पत्नी प्रेम में पत ब्रश्ट तो नहीं हो रहे हो सुवर्ण को उसके माता पिता ने बहुत ही अच्छे संस्कार दिये थे उसने अपने पिता से कुछ न चुपाया और सब सच बता दिया अपने पिता को सुवर्ण ने सब सच ही बता दिया बोला पत्नी प्रेम में मैं भक्ती से विमुक हुआ कहती है वो अभी हमारा प्रहस आश्रम है पूजा पाठ के लिए बड़ा सारा ही जीवन है पूजा पाठ में इसे ले मेरा मन नहीं लगता मुझे बताए आप पिताशी इसका उपाय क्या आपको मुझ से अधिक पिताशी धर्म कर्म का ग्या पत्नी प्रेम के कारण मुझ में उपज रहा ग्या फिर तो देवदत अपने पुत्र को उपाय बताते है पावन कथा सुनाते है नवदुरदा के दूजे रूप का ध्यान लगाते है हम कथा सुनाते है है प्रम चारणी माता भगतों की भाग विधाता है प्रम चारणी माता भगतों की भाग विधाता प्रिये भगत जनों देवदत ने अपने पुत्र को समझाया है पुत्र जिस प्रकार ग्रहत आश्रम में पती धर्म निभाना अवश्यक है उसी प्रकार भगती करना भी अवश्यक है प्रिये भगतों उस समय पावन नवरात्रों की बेला आरंभ हो चुकी थी और अगले दिन ही दूसरा नवरात्रा था देवदत ने कहा कि तुम कल पुजा में अपनी पत्नी सहित बैठना भगतों अगले दिन देवदत ने अपनी पत्नी पुत्र और पुत्र वधु सहित विधी विधान से पूजा पाट किया और माता ब्रह्मचारिनी की कथा सुनाई और कहा हे पुत्र माता ब्रह्मचारिनी का सैयम तब और त्याग देखकर हमें शिक्षा लेनी चाहिए कि हमें अपने पत्र से भ्रष्ट नहीं होना चाहिए प्रिये भक्तों माता ब्रह्मचारीनी की कथा को सुनकर सुवर्ण और उसकी पत्नी के ज्यान चक्षुख हों गए और सुवर्ण और उसकी पत्नी ने माता सिक्षमा याचना की और वो दोनों भी माता की भक्ती में लीन हो गए ब्रह्म चारणी पाता के पता जो पिता ने सुनाई सुवन और उसके पतनी ने सद बोठी है पाई कितना जान कर पिता देवदत प्रसन हो गए है सारे गत नव रात्रों के फिर उन सब लेके है ब्रह्म चारणी पाता की ये भक्त तो ये है कथा सद बुधी मिलती है इसको जो भी है सुनता हंसराज रिलहन भी मा के चर्नों में करता नवन चेतन शुकलन शद्धा पूर्वक किया कथा का वर्नन फोज सुरेश भी माता की ही गिरपा पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं नव दुरगा के दुझे रूप का ध्यान लगाते हैं हम कथा सुनाते हैं है ब्रह्म चारणी माता भगतों की भाग विधाता है ब्रह्म चारणी माता भगतों की भाग विधाता हम माता ब्रमचारणी की तुमको कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं नवदुरगा के दूजे रूप का ध्यान लगाते हैं हम कथा सुनाते हैं